isha malviya का एक रीसेंट इंटरव्यू अब बहुत ज़्यादा बज़ क्रिएट कर रहा है और देखिए इस बज़ क्रिएट करने के पीछे की वजह भी आपको बता देते हैं कि इस इंटरव्यू में isha malviya ने प्रियंका चाहर चौधरी से लेकर ankit gupta, Abhishek Kumar Samarth Jurel, हर किसी के मुद्दे पर अपने जो विचार हैं वो उन्होंने रखे हैं। और ऑफ कोर्स जब isha malviya की बात आती है तो हमें एक बेबाकीपन, जो एक बेबाकपन होता है, एक you know अपने जो ऑनेस्टली जो दिल की फीलिंग्स हैं वो शेयर करना, बयान करना होता है when it comes to isha malviya, और वो इस इंटरव्यू में साफ-साफ नज़र आ रहा है। ईशा बहुत ही ज़्यादा खुले तौर पर चीज़ें बोलती हुई इस इंटरव्यू में नज़र आई हैं। जब समर्थ की बात आई तो उन्होंने कहा कि मैं बहुत बहुत ज़्यादा पागल हूँ कि आ, मैं you know बिना सोचे समझे जो है वो आ, बात कर लेती हूँ। समर्थ से भी रिसेंटली मैंने उनकी इंजरी के बारे में सुना तो खतरों के खिलाड़ी में जाने जब वो जा रहे थे तो मैं बहुत खुश थी, लेकिन फिर मुझे पता चला कि उन्हें इंजरी है तो मैंने उनको कॉल किया, उनका हालचाल जाना, उनसे पूछा कि भाई क्या हुआ है, तो समर्थ ने बताया कि मुझे लेग इंजरी हो गई है जिसकी वजह से मैं खतरों के खिलाड़ी में नहीं जा सकता हूँ। लास्ट मोमेंट पे उन्होंने बैकआउट किया था जिसकी वजह इंजरी है। तो ईशा ने कहा कि मैं बेवकूफ़ थी, मैंने समर्थ को जो है कॉल कर दिया। जबकि देखिए समर्थ ने अपने इंटरव्यू में बहुत ही अलग बातें कही थी isha malviya के लिए, अपॉर्चुनिटिस्ट कहा था उन्हें और बहुत सारी बातें कही थी कि झूठ बहुत ज़्यादा बोलती हैं ईशा। अभिषेक कुमार के लिए भी भाई उन्होंने बहुत कुछ बोला इस इंटरव्यू में। उन्होंने कहा कि अभिषेक कुमार जो लगातार ये शायरियाँ जो हैं लगातार पोस्ट करते हैं, भाई बिग बॉस ख़त्म हुए अब बहुत बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, मेरे नाम पर आखिर कितना आप पैसा कमाते रहोगे। ये उन्होंने अभिषेक कुमार को बोला है कि मेरे नाम पर अब मेरा नाम इस्तेमाल करना और मेरा नाम जो है वो आप छोड़ दो, कितना पैसा कमाओगे उससे आप। उन्होंने इवन यहाँ तक कह दिया कि मुझे तो ऐसा लगता है कि अभिषेक की जब शादी और बच्चे भी हो जाएंगे तभी भी वो उनको बताएगा कि ऐसा isha malviya ने किया था उनके साथ। तो you know बहुत सारी बातें उन्होंने अभिषेक के बारे में कही जो कि ऑफ कोर्स नाइस तो नहीं है। आ, फिर प्रियंका और अंकित के बारे में भी पूछा गया कि भाई उडारियाँ कि आपके को स्टार्स की तरफ से ज़्यादा सपोर्ट देखने को नहीं मिला था बिग बॉस के दौरान भी आ, या फिर इन जनरल भी आपके लिए, तो उन्होंने कहा मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आ, जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं आ, मैं उनको शुक्रगुजार हूँ और जो नहीं कर रहे हैं मुझे उनसे कोई मैटर ही नहीं करते वो लोग, क्योंकि वो लोग खुद भी कुछ नहीं कर रहे हैं, उन्हें खुद भी कोई काम नहीं मिल रहा है, तो उनके व्यूज़ और उनके चीज़ें कैसे मुझे मैटर कर सकती हैं। सीधा सीधा प्रियंका चाहर चौधरी और ankit gupta पर निशाना साधा है। जबकि हाल ही में ही isha malviya और प्रियंका चाहर चौधरी की अच्छी बॉन्ड एक नज़र आई थी, एक अच्छी केमिस्ट्री देखने को मिली थी, लेकिन पता नहीं क्यों बट ईशा ने फिर जो है प्रियांकित के बारे में कुछ ज़्यादा अच्छा तो नहीं कहा है। बहरहाल इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।